हेलो नमस्ते, मैं दीपक राय जय गोरखा उद्बोधन के साथ आपका स्वागत करता हूं। साथ ही साथ आज एक गंभीर विषय के ऊपर आपसे बात करना चाहूंगा। बात है मीडिया की, बात है गोरखालैंड की, और जो मूल बात है वह है Gorkhaland Flag Campaign की। जी हाँ, बीते दिनों सोशल मीडिया में एक लोकप्रिय फेसबुक पेज और साथ ही साथ कई अन्य भी उनके प्लेटफॉर्म पे काम करते हैं Gorkhaland Flag Campaign, उन्होंने अचानक से घोषणा कर दी कि वह किसी कारणवश अपना चैनल या अपना पेज बंद कर रहे हैं। आखिर क्या गोरखालैंड का मुद्दा या गोरखालैंड का नाम उनके ऊपर था, इसलिए उन्होंने शायद इस चीज़ को दरकिनार करते हुए कि किसी तरह के प्रेशर से वह कहीं ना कहीं अपने आप को दबा हुआ महसूस कर रहे हैं, या क्या वजह है? इस पूरे मुद्दे को जानने के लिए Veer Gorkha Web TV लगातार जब से वह मैसेज अपने सोशल मीडिया पेज में डाला है तब से उनसे संपर्क साधने का प्रयास कर रहा है, लेकिन अभी तक उनसे प्रयास नहीं हो पाया है। तमाम तरह के परेशानी मुद्दे पहाड़ में बहुत सारे हैं, लेकिन उसके बावजूद मेरा कहीं ना कहीं एक मन रहता है दार्जिलिंग पहाड़ में जितने भी मीडिया हाउस है, ख़ास तौर से जो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे लोकप्रिय है, उनसे एक अलग एक भावनात्मक रिश्ता रहता है। मैं कई लोगों से लगातार संपर्क बनाए रखता हूं, उनसे कई बार आइडिया मैं साझा भी करता हूं, एक्सचेंज करना मेरी फितरत में शामिल है। अच्छे जो उनके विचार होते हैं उसको मैं ज़रूर अपने मन में रखता हूं और अपने कार्य पे उसको प्रयोग में लाता हूं। अब Gorkhaland Flag Campaign का पेज में एक मैसेज आना कि मैं किसी कारण से छोड़ रहा हूँ, देखिए बहुत छोटा उन्होंने संक्षिप्त मैसेज डाला, लोगों ने कमेंट किए और लोग लगभग इस चीज़ को अब भूलने से लगे हैं। आपको समझना चाहिए पहाड़ की वाकई अगर कोई आवाज़ है तो वह आज के दिन सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है। सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के डिजिटल प्रारूप में जिस तरह से पहाड़ की छोटे छोटे इकाई वाले मीडिया काम कर रहे हैं, उससे ही दार्जिलिंग पहाड़ में एक तरह से लोग जन जागरूक भी हो रहे हैं। अखबार, टेलीविज़न, लोकल टीवी चैनल, इनके बावजूद भी सोशल मीडिया ने मुश्किल परिस्थिति में बेहद मुश्किल हालात में काम करते हुए अपने आप को कहीं ना कहीं एक अच्छे पोजीशन में खड़ा किया है, जहां जनता उनके ऊपर भरोसा करती है। और उसी भरोसे में लगभग Gorkhaland Flag Campaign लगातार कई वर्षों से काम कर रहा था, लेकिन एक दिन एक झटके में एक छोटा सा मैसेज आया और वह पेज अब लगभग डिसकंटिन्यू की हालत में है। Veer Gorkha Web TV जो गोरखा हित की बात करता है, गोरखा हित सर्वोपरि का नारा लगाता है, आज हम कोशिश करेंगे कि उनसे बात करें, उनसे मन में क्या उनकी दिक्कत परेशानी है जानने की कोशिश करें। साथ ही साथ भारत में रहने वाले डेढ़ करोड़ गोरखाओं की तरफ से यदि Veer Gorkha Web TV संपूर्ण भारत में लोग उसको प्यार देते हैं तो उनकी तरफ से एक छोटा सा निवेदन यह भी करूंगा कि पहाड़ की मीडिया की ज़रूरत इस समय सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म बेहद अपने बड़े तत्वों के साथ ज़रूरी है। इसलिए मैं उनसे बात करने का प्रयास लगातार कर रहा हूं। देखता हूं ये शूट करने के बाद मेरा फ़ोन वो उठाते हैं कि नहीं, लेकिन उनसे प्रयास करूंगा कि मैं जानने की कि क्या वजह रही यार, कम से कम आप ये पेज तो शुरू करो। देखिए, किसी भी मीडिया का बंद हो जाना बहुत ही बहुत ही गलत फील देता है मन में। देखिए, फ्री स्पीच, स्वतंत्रता अभिव्यक्ति की इस तरह के नारेबाजी के साथ पहाड़ में तमाम तरह के व्यक्तिगत एजेंडे भी चलते हैं, लेकिन किसी पेज का बंद हो जाना Veer Gorkha Web TV के लिए यह असहनीय चीज़ है। आज कोशिश करूंगा मैं उनसे और उनसे जानने की एक कोशिश भी रहेगी कि यार क्या वजह है आपकी, मेरा तो छोटा भाई है अनामिर प्रधान, आखिर क्या वजह रही, कम से कम पेज तो चालू करें, क्योंकि उनसे जुड़े हुए हजारों लोग हैं जो उनके पेज पर निर्भर है। मैं कोशिश करके देखता हूं अब वो फोन उठाते ही कि नहीं उठाते।
हमारे साथ मौजूद है अनामिर प्रधान, जो संपादक है Gorkhaland Flag Campaign के। अब है संपादक, यह कहना कितना मुनासिब है, सीधे उनसे चर्चा करते हैं। अनामिर जी, आपका स्वागत है।
नमस्कार दीपक जी।
सबसे पहला सवाल, मेरे को भी कई लोगों ने कहा कि कृपया आप इस सब्जेक्ट के ऊपर काम कीजिए, आप गोरखा हित के विषय के ऊपर काम करते हैं। एक गोरखालैंड का झंडा लेकर लगातार काम करने वाला अनामिर प्रधान, काफी लोकप्रिय, हजारों की संख्या में लोग जिस पेज को फॉलो करते हैं, उसका अचानक बंद हो जाना क्या वजह है?
अ, जी अ, नमस्कार दीपक जी। अ, पहले तो मैं ये कहना चाहता हूँ कि अ, Veer Gorkha Web TV को अ, धन्यवाद अ, इस विषय को लेकर आपने हमें कॉल किया और अ, जो विषय में आप अ, बात करना चाहते हैं, हमें लगता है कि हम आपको इस बारे में सटीक अ, उत्तर और जानकारी देने में हम अ, भरपूर अ, सहायता कर सकते हैं।
पहला प्रश्न ये है कि हजारों की संख्या में लोग आपको फॉलो करते हैं और साथ ही भारत में रहने वाले संपूर्ण जो गोरखालैंड प्रेमी हैं वह भी लगातार आपके पेज से जुड़े हुए रहते थे और लगातार अपडेट रहते थे।
जी। जी सर। हाँ जी।
गोरखालैंड शब्द गोरखाली समाज के लिए एक बहुत बड़ा एक भावनात्मक एंगल है जिसको लेके लगातार आपने काम किया है।
हाँ जी।
अब कई लोग मेरे से ये आग्रह कर रहे थे कि गोरखा हित में कृपया आप ये मामला भी देखें कि एक चैनल जो इतना अच्छा चल रहा था, आखिर क्या वजह है, क्या परेशानी हो गई कि उन्होंने एक तरह से सोशल मीडिया में आके आगे इसको जारी रखना है नहीं रखना है, उसके बारे में गंभीर बात की। आखिर बात क्या थी, यह लोग जानना चाहेंगे।
एक्चुअली सर, कई दिनों से हमारा इशू चल रहा था तो इसी इशू को लेके हम काम कर रहे थे लेकिन जो हमारा इशू था वो सॉल्व नहीं हो पा रहा था। इसी को चलते हमने लास्ट में डिसीज़न लिया कि हम अभी इस चीज़ को हमारा जो काम है इसको हम बंद कर देंगे। लेकिन हमें लगता है कि अभी जिस तरह से जनता ने हमें रिस्पॉन्स किया इस चीज़ को लेके जनता का कहना है कि नहीं आप इस चीज़ को जिस काम को लेके जिस उद्देश्य को लेके आप आगे बढ़े हुए हो इसको निरंतरता देते रहिए। जनता ये कहती है। लेकिन सर आपको मैं ये बताना चाहता हूँ कि हमारा जो इश्यूज़ है अभी वो टोटली सॉल्व नहीं हो पा रहा है। हमें लगता है कि आने वाले दिनों में शायद
किस किस तरह की दिक्कत परेशानी है? कहीं से राजनीतिक दबाव है? क्योंकि बीते दिनों देखने में यह भी आया था कि आपके ऊपर काफी आरोप लगा था कि आप एक विशेष पार्टी के झंडे के तले काम कर रहे हैं, या हो सकता है कोई दूसरी और वजह। ये लोग जानना चाहते थे कि आखिर वजह क्या है। अगर आप कह सके, क्योंकि आपका यह व्यक्तिगत मामला है, अगर आप साझा करेंगे तो ये बेहतर होगा। काफी लोग इस अगर कार्यक्रम को देख रहे हैं तो वो जानेंगे कि वाकई इसके पीछे वजह क्या रही।
एक्चुअली दीपक जी ऐसा जिस तरह का प्रश्न आप रख रहे हैं मैं ये कहना चाहता हूँ कि हाँ जी पॉलिटिकल पार्टी से हमें तो ऐसा कोई थ्रेट तो नहीं दिया गया है। ना हम इस इन, इस टाइप के थ्रेट को हम सीरियसली लेते हैं। क्योंकि आपको मालूम ही होगा कि हम ही ऐसे दो चार न्यूज़ पोर्टल्स थे 2017 के आंदोलन में, जैसे कि आपका भी जो वीर गोरखा वेब चैनल है इन इन चैनलों ने 2017 में बहुत काम किए हैं मीडिया में। और मुझे नहीं लगता कि किसी के थ्रेट के कारण हम ऐसे डर जाएँगे, क्योंकि हमने 2017 के आंदोलन में जनता के जनता के समक्ष जनता को हमने संपूर्ण घटनाएँ, संपूर्ण न्यूज़ कवर करके हमने जनता के आगे पेश किया था। अगर डरे होते तो हम शायद नहीं लगता कि हमें 2017 में हम इस इस तरह से ओपनली काम कर कर सकते थे सर। इसीलिए मुझे लगता है कि आ, आ, किसी पार्टी ने हम नहीं।
क्या किसी तरह की आर्थिक विषमता या आर्थिक परेशानियों के कारण तो आपने निर्णय जी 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 कहिए जी कहिए कहिए जी जारी रखिए।
मैं बता रहा हूँ मैं बता रहा हूँ। नहीं सर ऐसा कुछ नहीं है। ऐसा हाँ और हाँ जी मैं ये कहना चाहता हूँ कि किसी पॉलिटिकल पार्टीज़ ने हमको थ्रेट नहीं किया है। आ, लेकिन आपका एक प्रश्न है कि जिस तरह से बीते दिनों में हमें एक एलिगेशन भी लगाया गया था हमारे ऊपर हमारे पेज के ऊपर कि हम किसी पर्टिकुलर एक पॉलिटिकल पार्टी के झंडा को फरफरा रहे हैं और उनके तरफ़ उनके आई मीन लाइक एक पार्टी को लेके हम काम कर रहे हैं, ऐसे एलिगेशंस भी थे। सर मैं आपको एक बात बताना चाहता हूँ कि हाल ही में एक सोशल मीडिया में एक सेशन चल रहा था एक लाइव स्ट्रीमिंग हो रहा था। उसमें मैंने एक पहाड़ के एक नेता को मैंने एक प्रश्न पूछा था कि जिस तरह से पहाड़ का एक अभी पॉलिटिकल सिनेरियो है, इसी संदर्भ में मैंने एक प्रश्न पूछा था सर। और उस प्रश्न में जैसे कि मेरा फ्रीडम ऑफ़ स्पीच है सर, मैंने उसी आ, उसी को लेके मैंने उनको प्रश्न पूछा था। और मुझे लगता है कि जिस तरह से उन्होंने मुझे एक आंसर दिया उनका भी एक फ्रीडम ऑफ़ स्पीच ही है लगता है सर। मैंने उनकी उन्होंने जिस तरह से एलिगेशन लगाया मेरे ऊपर, वो जस्ट एक एलिगेशन भी हो सकता है, अदरवाइज़ उनका ये फ्रीडम ऑफ़ स्पीच भी हो सकता है सर। उसको हमारे संपूर्ण मीडिया टीम ने और पर्सनली हमने भी उनकी बातों को पर्सनली नहीं लिया है सर। जैसे कि अगर हम, जैसे कि मेरा अगर यदि फ्रीडम ऑफ़ स्पीच है तो उनका भी फ्रीडम ऑफ़ स्पीच है, हम उनकी फ्रीडम ऑफ़ स्पीच को भी रेस्पेक्ट करते हैं सर। यही है सर। लेकिन कोई दूसरा <clears throat>
आपने इस, अगर ये संदर्भ को उठाया है तो क्या ये माना जाए कि कहीं ना कहीं इस आरोप के बाद आप एक तरह से आपको एक ऐसा फील हुआ कि जो आप काम कर रहे हैं लगातार निष्पक्ष रूप से, कहीं ना कहीं उसमें आपको चिंतन करना पड़ा?
नहीं सर, ऐसा कुछ भी नहीं है। आ, मैं आपको एक बार फिर आ, बताना चाहता हूँ कि जिस तरह से उन्होंने हमें आ, एक एलिगेशन लगाया है, उन बातों को हम गंभीरतापूर्वक से नहीं लेते सर, हम उनकी बातों को इम्पोर्टेंस नहीं देते हैं। उनका फ्रीडम ऑफ़ स्पीच है सर, हम उस चीज़ को रेस्पेक्ट करते हैं, लेकिन उन्होंने जो बोला उसको हम गंभीरतापूर्वक नहीं लेते हैं सर।
देखिए, आपसे आप आपसे काफ़ी लगाव रखते हैं लोग Gorkhaland Flag Campaign, चूँकि मैं खुद व्हाट्सएप चलाता हूं तो काफ़ी लोग शेयर भी करते हैं आपकी खबरें वगैरह।
हमारा जी। जी सर। हाँ जी।
हजारों लोग, हजारों की संख्या में लोग आपको फॉलो करते हैं।
हाँ जी।
उनके प्रति कहीं आपको लगता नहीं कि आपको जो लिया गया आपका पूर्व में जो निर्णय है, कहीं ना कहीं उस निर्णय से आपको वापस लौटना चाहिए? क्योंकि देखिए, मैं खुद गोरखा हित की अगर बात करता हूं तो मैं खुद चाहता हूं कि जो व्यक्ति गोरखालैंड नाम से सोशल मीडिया में काम कर रहा है और साथ ही साथ संपूर्ण भारत के डेढ़ करोड़ गोरखाली समाज की तरफ से Veer Gorkha Web TV अगर एक आवाज है तो आपसे एक अपील करना चाहेगी कि कम से कम आप वापस पहाड़ में जो खबरों का लगातार जन जागरण का काम कर रहे थे उसको निरंतर रखें। इस संदर्भ में इस संदर्भ में देखिए बहुत सारे लोग अपील कर रहे हैं।
जी हाँ।
मैं तो आपसे बात करने का केवल एक मकसद लेकर आया था कि आपको मना पाऊं कि आप कम से कम एक मन में ये रखें कि तमाम तरह की कोई भी इशू हो उससे आगे आकर आप लगातार निरंतर प्रवाह में काम करते रहें।
जी सर। जी सर। हम्म। हम्म। हाँ जी, दीपक जी, मैं आपको फिर एक बार कहना चाहता हूँ कि चौबीस तारीख की घटना थी वो, और जिस तरह से हमारे इश्यूज हो रहे थे, जिस तरह से हम इश्यूज़ में काम कर रहे थे, वो कहीं भी सॉल्व होता नहीं दिख रहा था हमें। इसीलिए हो सकता है कि हमने फिर एक एक आध घंटे में हमने हमारे ही पेज में ऑफिशियली स्टेटमेंट दे दिया था सर। लेकिन ऑफिशियल स्टेटमेंट देने के ठीक एक दो घंटे बाद हमें बहुत मीडिया ने भी कॉल किया था सर, आपने भी कॉल किया था, तमाम मीडिया पर्सन ने भी हमें कॉल किया था, लेकिन सर हमने किसी का फ़ोन नहीं उठाया। लेकिन अभी क्या है कि जिस तरह से हमें एक रिक्वेस्ट किया जा रहा है जनता की तरफ से, आप वहाँ पे मैसेज में कमेंट बॉक्स में भी देख सकते हैं, और पर्सनली हमें फ़ोन भी किया गया है सर जनता की तरफ से कि कह रहे हैं कि हमें आप काम न छोड़े, आप अपने कामों को निरंतरता दे, देते रहिए। जिस तरह से आपका पेज का नाम है गोरखालैंड, हमें नहीं लगता है कि अभी पहाड़ में कोई भी ऐसा न्यूज़ पेजेस होगा कि जिसके प्रथम में ही गोरखालैंड का नाम।
बिल्कुल बिल्कुल, आप अभी एकमात्र ही है जो गोरखालैंड के नाम से पहाड़ में लगातार खबरों को जनता के समक्ष निष्पक्ष रूप में प्रस्तुत कर रहे हैं।
हाँ। जी सर।
देखिए, कई सारे गोरखालैंड के नाम से आ, काम शुरू हुआ मीडिया का, उनके भी इन हाउस पॉलिसी रही होगी, नाम परिवर्तन हुआ, लेकिन आप अपने नाम में, क्या गोरखालैंड नाम रखने के कारण तो आपको कहीं से प्रेशराइज्ड जैसी व्यवस्था या अवस्था तो नहीं बनाई गई?
जी सर। सर हम ऐसा लगता है मुझे, हम एक गणतंत्र देश में रहते हैं और इस गणतंत्र देश में आ, कोई भी अगर वॉइस, पीसफुल वॉइस अगर आ, वो जनता के समक्ष रखना चाहता है तो वो रख सकता है सर। गोरखालैंड हमारा जो नाम है इसके पीछे सर एक आइडिया है सर, और एक उद्देश्य को लेके हम जनता के समक्ष इस नाम को लेके आए हैं सर। वैसा पर्सनली कुछ भी है नहीं। इसीलिए सर मैं आपको एक बार फिर कहना चाहता हूँ कि जिस तरह से अभी एक ही page Gorkhaland flag campaign Gorkhaland का नाम से एक जो अभी पेज चल रहा है सर, तो इसीलिए हो सकता है कि जनता ने हमें अप्रोच किया, उन्होंने फ़ोन किया हमें, उन्होंने समझाया और वो कह रहे हैं कि नहीं आपको फिर आगे काम करना है ये वो। इसीलिए सर हम जिस तरह से अभी हमारा जो इश्यूज हैं उसमें हम लगे हुए हैं, हो सकता है कि भगवान के आशीर्वाद से ये इश्यूज जल्दी ही सॉल्व हो जाए और जल्दी ही हम कोई पॉजिटिव डिसीजन ले सकते हैं सर इस बारे में।
देखिए, मैं मैं ही नहीं, संपूर्ण पहाड़ के लोग यह भी चाहते हैं कि ईश्वर ही नहीं करे, आपका मन भी और सुदृढ़ बने और जल्द ही हमें Gorkhaland Flag Campaign के मार्फत से गोरखालैंड नाम से कोई अगर पेज चलाता है वो लगातार खबरें पेश करते रहे।
जी। हम्म,
हम तो आपसे पुनः अपील करेंगे कि कृपया आप अपने जो भी प्रॉब्लम है उसको जल्द से जल्द शॉर्ट आउट करें एवं जल्द ही आपके पेज को हम एक बार फिर उसमें लाइव खबरें, पहाड़ में कहाँ हलचलें हैं, प्रेस कॉन्फ्रेंस किस जगह हो रहा है और किस किस जगह क्या पार्टी किस मूवमेंट कर रही है, लोगों की समस्या क्या है, सारी चीज़ें हमें आपके माध्यम से मिलती रहे। क्योंकि देखिए, आपको एक ये चीज साथ में जोड़ना चाहूंगा, पहाड़ की एक आत्मा है सोशल मीडिया।
हम्म,
सोशल मीडिया का स्वरूप जब से आया है, पहाड़ में बहुत ही बेहतर तरीके से कम्युनिकेशन लोगों तक पहुँचा है।
जी सर।
अखबार हो या लोकल टीवी हो या सैटेलाइट न्यूज़ चैनल हो, वहाँ के माध्यम से लोग अभी भी बहुत दूर है। सोशल मीडिया एकमात्र ऐसा ज़रिया है जिससे सशक्त होके आप लोगों तक उनकी खबरों को पहुँचा सकते हो। तो आप क्या अपने निर्णय को गंभीरता से सोचते हुए इसको जल्द से जल्द अगर लेके आए तो कितना अच्छा रहेगा, आपको लगता नहीं?
जी सर, हमने इसी बारे में हमने हमारे संपूर्ण Gorkhaland Flag Campaign के जो बिहाइंड द सीन काम करते हैं उन्होंने उनके साथ भी हमने इस बारे में चर्चा की और उन्होंने उनको भी लगता है कि जिस तरह से हमने ऑफिशियल स्टेटमेंट दिया था उसको लेके हमें और एक बार रीथिंक करना पड़ेगा। जैसे उन्होंने भी कहा है सर, हमने हमने भी उनके साथ मीटिंग किया हुआ है सर और लगता है कि हमें शायद सर हम फिर एक बार एक नए अंदाज से मीडिया में फिर आ सकते हैं, ऐसा लग रहा है सर।
बिल्कुल, बिल्कुल, हम तो चाहते हैं कि देखिए मीडिया पहाड़ में जितनी मजबूत होगी, लोग भी उतने ही मजबूत होंगे। लोगों की आवाज़ वहाँ की मीडिया है और आप भी उस मीडिया के एक पार्ट हो। कोई भी मीडिया में काम करे, हम उनकी नीति और हम उनसे सहमत असहमत हो सकते हैं, लेकिन मजबूत सभी को होना पड़ेगा। आप भी उसमें व्यक्ति हो, एक कड़ी हो। आपसे हम एक गुजारिश ये भी करेंगे कि क्या आप अपने जनता के समक्ष अगर नेपाली भाषा में अगर उनसे कहें कि उनसे बात करें कि आखिर क्या वजह क्या रही थी, अगर नेपाली भाषा में दो चार मिनट अगर आप खुद उनके लोगों आपके जो फॉलोअर्स हैं उन तक अगर बात पहुंचाए, क्योंकि अभी आपका पेज बंद है, तो एक मैं Veer Gorkha Web TV के माध्यम से आपकी आवाज़ को वहां तक पहुंचाना चाहता हूं कि किस तरह की दिक्कत परेशानी आपको हुई और अब आप क्या आगे करने का मन बना रहे हैं।
जी। हाँ जी। जी sir, thank you so much. नमस्ते पहाडको सबै पहाड तराई डुवर्स भारतभरि छरिएर बसिएका र विश्वमा पनि फरेन कन्ट्रिजमा पनि जति पनि हाम्रो फलोवर्सहरू हुनुहुन्छ, हाम्रो शुभचिन्तकहरू हुनुहुन्छ Gorkhaland Flag Campaignको, तपाईँलाई नमस्कार। यति बजी तपाईँलाई एउटा मेसेज दिन चाहन्छौँ कि धेरै दिनदेखि हाम्रो पेज बन्द रहेको थियो अनि चौबिस तारिकको दिन हामीले पर्सनली पेजमा हाम्रो अफिसियल स्टेटमेन्ट दिएका थियौँ कि हामीले अब उपरान्त पेज नचलाउने भएर, तर हाम्रो जुन प्रकारले जनताले हाम्रो फलोवर्स हाम्रो शुभचिन्तकहरूले जुन प्रकारले हामीलाई रिस्पोन्स दिनुभएको थियो कि तपाईँले यसरी पेज बन्द गरेर अगाडि नबढिदिने, समाज जातिको लागि पनि धेरै काम अलि गर्नु बाँकी नै छ भनेर जुन प्रकारले हामीलाई उहाँले एक प्रकारको अप्रोच राख्नु भएको थियो, एक प्रकारले रिक्वेस्ट गर्नुभएको थियो जनताले, जुन प्रकारले हाम्रो अफिसियल स्टेटमेन्टमा जुन प्रकारले उहाँले कमेन्ट्सहरू राख्नु भएको थियो, नेगेटिभ नेगेटिभ कमेन्ट्स पनि थियो, पोजिटिभ पनि थियो, र त्यसलाई हेर्दाखेरि हामीले फेरि एकपल्ट यो विषयलाई एकपल्ट रिथिङ्क गऱ्यौँ अनि हाम्रो जुन चाहिँ Gorkhaland Flag Campaignको बिहाइन्ड द सिनमा पनि जति पनि काम गर्ने हाम्रो साथीभाइहरू छन् उहाँसँग बसेर पनि हामीले यो विषयलाई अगाडि राख्यौँ र उहाँहरूको पनि यही भनाइ छ कि हुनसक्छ हामीले जुन चाहिँ हाम्रो एउटा प्रब्लममा अहिले घरि हामी फँसिरहेको छौँ त्यो प्रब्लमलाई छिटैभन्दा छिटै है यसलाई रिजल्भ गरेर चाहिँ हामी जनताको समक्ष फेरि जनताको अगाडि आएर यसरी नै काम गर्नेछौँ भन्ने हामीले सोचेका छौँ। हेर्दै जाउँ कतिको यो जुन चाहिँ हाम्रो प्रब्लम छ यो प्रब्लम रिजल्भ भएर हामी अगाडि आउनेछौँ। तर जनतालाई यति नै भन्न चाहन्छौँ कि हाम्रो फिफ्टी सिक्सटी पर्सेन्ट जुन चाहिँ हाम्रो प्रब्लम्स थियो त्यो प्रब्लम्सहरू सल्भ भइसकेको छ र आउने दिनहरूमा हुनसक्छ हामी चाँडै नै तपाईँहरूको समक्ष फेरि एउटा नयाँ अन्दाजमा एउटा नयाँ उद्देश्य लिएर अघि बढ्नेछौँ भन्दै तपाईँलाई जनतालाई यही मेसेज दिँदै म Samir Pradhan editor of Gorkhaland flag क्याम्पेनको तर्फबाट यही मेसेज दिन चाहन्छु। हजुर दिपकजी भन्नुहोस्।
अरे आपने बहुत अच्छा, आपने दिल जीत लिया, आपने दिल जीत लिया। वाकई देखिए एक चीज़ आपसे बात करने का मकसद कहीं ना कहीं पूरा होता हुआ भी मेरे को नजर आ रहा है और मैं वाकई बहुत खुश हूँ।
जी।
देखिए पहाड़ की मीडिया को मैंने जो छोटे मीडिया हाउसेज है, जो छोटे मीडिया के जो लोग हैं, जिनकी टीम है, उनको मैंने बहुत करीब से देखा है। मैं मैं खुद मन से मानता हूँ कि पहाड़ में जो छोटी मीडिया है वह बहुत बड़ा काम कर रही है। तो ऐसे लोगों को आप उदास और निराश न होने दें जो आपको एक उम्मीद भरी निगाह से देखते हैं।
जी सर।
देखिए, मैं भी कहीं बहुत दूर रहता हूँ दार्जिलिंग पहाड़ से और मेरे जैसे बहुत सारे लोग दार्जिलिंग पहाड़ के देश विदेश में काम करते हैं और कई लोग ऐसे हैं जो उस खबरों को आपके माध्यम से जानते हैं और समझते हैं। तो आप कृपया करके जल्द से जल्द जो भी आपकी जो भी दिक्कतें होंगी, हम मैं भी मैं भी इस चीज़ से गुजर चुका हूँ क्योंकि मुझे भी मालूम, मैं भी एक मीडिया नेटवर्क रन करता हूँ। तमाम तरह की दिक्कतें होती है, बहुत सारी इसमें इतनी परेशानी आती है कि आप अपने फॉलोअर्स या अपने दर्शकों को नहीं बता पाओगे। मैं इस चीज़ को समझता हूँ। तो मैं आपसे एक वादा लेना चाहता हूँ, पूरे जितने भी जनता इस कार्यक्रम को देख रहे हैं और जो लगातार सजग हमारे गोरखाली समाज के लोग हैं, आपसे वादा चाहते हैं, आप उनसे वादा कीजिए कि आप जल्द से जल्द इस पेज को शुरू करेंगे और पहाड़ में हमें पहाड़ की मीडिया की आवाज को और मजबूत बनाते नजर आएंगे।
जी सर, अ, हमें लगता है कि हम जल्द से जल्द जनता के समक्ष फिर एक नया अंदाज से हम जनता के आगे हम अपने आप को रखेंगे सर। और हमें लगता है कि हमें फिर एक बार काम करना चाहिए सर, क्योंकि जनता जिस तरह से हमें बोल रही है कि नहीं आपको काम करना है, आपको और समाज के लिए, जाति के लिए बहुत आगे बढ़ना है, ये सब जिस तरह से उन्होंने हमें पॉजिटिव रिस्पॉन्स दिया सर, <clears throat> हमें हमारे फॉलोअर्स को इस तरह से उन्हें डिसहार्टन नहीं करना चाहिए, ये भी हमें पता है सर। और उनको उनकी जिस तरह से उनकी कमेंट से उन्होंने जिस तरह से हमें अप्रोच किया, इस चीज़ को रिस्पेक्ट करते हुए सर हमें लगता है कि सर हम फिर से आ, आ, हम इस प्लेटफॉर्म में फिर से एक बार आएँगे सर। आपके माध्यम से बताना चाहता हूँ।
देखिए अनामिर जी, आपने ऑनलाइन यानी ऑन रिकॉर्ड बातें कही है और आपकी ये बातों से वाकई दिल को एक राहत भी मिली है कि चलो कहीं ना कहीं Veer Gorkha Web TV ने आपसे संपर्क साधा, आपने बात की और आपने अपनी मन की बात भी अपने जो भी दर्शक है, अपने लोग हैं, उन तक पहुंचाई। और हम उम्मीद करते हैं जल्द से जल्द आपके चैनल में हम एक अच्छे से अच्छे किसी लाइव कवरेज, किसी अंतर्वार्ता और किसी कवरेज को देखें। और मुझे पूरी उम्मीद है, देखिए आपको अगर आपने शुरू नहीं किया तो Veer Gorkha Web TV फिर आपको याद दिलाने आएगा।
जी सर।
ये आपकी चीज Veer Gorkha Web TV में एक डॉक्यूमेंट के रूप में दर्ज हो चुकी है।
<laughs> नहीं सर, अ, इसी संदर्भ में आपको अंत में एक बात बताना चाहता हूँ कि अ, जी जिस तरह से हमें आपने अ, एक हमारा अंतर्वार्ता लिया अभी sir, thank you so much.
जी जी बोलिए बिल्कुल।
जिस तरह से आपने तमाम पहाड़ के मुद्दों को देखते हुए हमें भी समय दिया आपने आपके चैनल मार्फत। ये कहना चाहते हैं कि सर हम काम कर रहे हैं सर, और हमें लगता है कि 50-60% हमारा जो प्रॉब्लम्स था सर वो सॉल्व हो चुका है। आने वाले दिनों में जल्द ही हम आपके समक्ष इसी तरह एक नया अंदाज में आएँगे, ये आपको मैं <laughs> अभी विश्वास दिलाना चाहता
अरे बिल्कुल, ये हुई बात। देखिए आप लोग यंग हो, आप में यंग ब्लड्स हो, आप आपसे उम्मीद नहीं रखे तो किससे उम्मीद रखेंगे।
हूँ।
चलिए अनामिर जी, अब ज्यादा बात नहीं करूँगा, आपको भावनात्मक नहीं करूँगा। तो आपसे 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 बिल्कुल मैं वापस कहता हूँ, ये पूरे संपूर्ण भारत के डेढ़ करोड़ गोरखाली की तरफ से आपसे एक हाथ जोड़ के निवेदन है कि आप जल्द से जल्द अपने इशू को दूर करें और आप एक अपने पेज को सुचारू रूप से चलाएँ, क्योंकि इसी में इसी में गोरखा हित है।
नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। हाँ जी। हाथ तो हाथ जी, हाथ तो हाँ जी, हाथ तो हमें जोड़ना चाहिए कि जिस तरह से आपने हमारा भी वॉइस को, हमारा भी इश्यूज को जनता के समक्ष रखने में आपने हमें आपने जो कार्य किया हुआ है सर, उसके लिए हमें हमें यही कहना है कि बहुत बहुत धन्यवाद। और आ, हम और एक बार कहना चाहते हैं कि आपका जो क्वेश्चन था सर, इसको हम गंभीरता से लेते हैं और आने वाले दिनों में हम पॉजिटिवनेस पॉजिटिव रिस्पांस आपके समक्ष रखेंगे सर।
चलिए बिल्कुल, एक बार हम दोनों एक साथ बोले, गोरखा हित सर्वोपरि। देखिए कुछ भी करे गोरखा हित सर्वोपरि रहे। कहिए मेरे साथ, गोरखा हित सर्वोपरि।
जी सर, गोरखा हित सर्वोपरि, गोरखा हित सर्वोपरि sir.
चलिए आपने हमसे बात की और एक उम्मीद और एक बहुत ही अच्छी पॉजिटिव आपसे चर्चा हुई और जल्दी हम Gorkhaland Flag Campaign को सुचारू रूप से चलता हुआ देखेंगे।
Thank you so much. Ji sir,
आपने हमें वक्त दिया और आपने अपनी बात को रखने के लिए हमसे बात की, आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
बहुत बहुत धन्यवाद आपको भी sir. Thank you so much. जय हिंद।
Thank you, thank you.